हाँ जी नमस्कार, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग। फाइल लगा दी गई नहीं? ठीक है। आज आज हमारा है अध्याय बारह। बहुत सारे अध्याय तो कंप्लीट हो गए, अब हम प्रवेश कर चुके हैं बारह के अंदर। बारह होना रहा है, यानी अध्याय बारह, जिसमें बारह के अंदर पूरा दो सौ से दो सौ सत्तानवे धाराएं हैं। रो गुरुजी इतनी हाट आवरो बहुत है, के करूं जिए तो जिए कैसे बिना आपके। दो सौ से दो सौ सत्तानवे क्या है सर? क्योंकि इतनी धाराएं का मतलब कि इनकी ढंगी चीज है। इंगमा ढंगी चीज है कि इसमें नगर पालिका की शक्तियां हैं, यानी नगर पालिका की शक्तियां व अपराध, व अपराध, बहुत अनुच्छेद, बहुत धाराएं हैं। ये है हमारी धारा, सॉरी अध्याय बारह। अध्याय बारह के अंदर है धारा दो सौ से दो सौ सत्तानवे, सत्तानवे धाराएं हैं जिसमें नगर पालिका की शक्तियां और अपराध है। हेडिंग डालिए। अब एक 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 हम पढ़ेंगे और पढ़ते पढ़ते हम समाप्ति की ओर चले जाएंगे। समाप्ति मतलब बारह होना रहे तो सत्तानवे सौ धाराएं थोड़ी बहुत और बची है, तो कोशिश यही रहेगी कि हम आपको जल्द से जल्द आपको कंप्लीट करके दें। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरू करेंगे, इसमें क्या है, नगर पालिका की शक्तियां हैं, के के शक्तियां हैं बीकन और के के अपराध में के के चीजा है। सबसे पहले आएगी धारा दो सौ। पहले आपा नाली में फंसाना और नाली पर नियंत्रण किंगो नगर पालिका हो। दो सौ नालियां में फंसना पहली पोत, यानी नालियों आदि पर नगर पालिका का नियंत्रण। धारा दो सौ में लिखा है नाली आदि पर, नालियों आदि पर नगर पालिका का नियंत्रण। क्या नियंत्रण होगा कि वो चाहे सिर्फ नाली नाली को नहीं है, नगर पालिका क्षेत्र के अंदर जितनी भी नाली है, मल नाली है, शौचालय है, फलस शौचालय है, नलकूप है, घरांगी नालियां है, सारी मारे अंडर है। यानी उसका सर्वेक्षण और नियंत्रण किसका होगा? उसका सर्वेक्षण और निरीक्षण होगा नगर पालिका के अंदर। यानी दो सौ नालियां। वाह सर के बात है। यही करके देखो, ज्यादा थाने कोई ज्यादा माथा पच्ची कौन करनी, थाने तो चौदह तारीख तक याद रखनी है, पंद्रह तारीख ने थाने मतलब कोनी नाली में गट्ठे फसनो है, गट्ठे ना था नाली पढ़नो, बाद में कदी कोई बोला रुपया हो जाए दारू पीनो सीख जाओ तो नाली में जरूर पढ़नो है, बाकी अपन नालियों बाद में कोई मतलब कोनी। नौकरी लागे बाद कोई कौन पूछे भाई जी, कह कितना धारा में रह बा नाली भलाई थे यो ही लाग जियो, कदी कोई फोन करे कौन पूछे, वो मैं देख लूं कितना धारा में तो काम करते रहो, फोन काट। तो दो सौ में की है नालियां। आगे चलती है, दो सौ के बाद आएगी कौन सी धारा दो सौ एक। दो सौ के बाद में धारा दो सौ एक।
दो सौ बात तो दो सौ एक क्या होगी, यानी जकी नाली पहली बताई बिन बनाने की शक्ति कि हम बना सकते हैं तो फिर मिटा भी सकते हैं। पहली नाली फिर नाली कौन बनाओगे। अब है जल निकासी व्यवस्था, ड्रेनेज सिस्टम। जो भी कोई भी सार्वजनिक गोदाम है, तहखानो है, कोई भी भूमि है, उसके नीचे से होकर नाली जा, चाहे मल नाली जा, चाहे फिर और कोई कोई पर सुरंग जा, पाइपलाइन जा, जल मार्ग जा आदि ले जा सकते हैं। या नहीं कोई ऐसी सिचुएशन आ गई कि आपके घर के आगे से या घर के नीचे से अगर उन्हें ले जाना पड़ रहा है तो नगरपालिका अगर ले जा सके भाई, क्योंकि भूमि के नीचे का भाग तुम्हारा नहीं है, वो तो ऊपर का भाग है। आपके खेत में अगर कोई चीज निकल जाए ना दोस्तों, सोना निकल जाए ना, तुम ये नहीं कह सकते मेरे खेत में निकले रही है, मैं पकड़ के गुद्दी बाहर फेंक दिया था खेत में। क्यों? क्योंकि एक नियम है कि इतने फुट से सही चार फुट है पूरा मुझे नहीं पता, इतने के बाद में और जो भी कोई चीज निकलेगी उस पर तुम्हारा, तुम्हारी भूमि तो सिर्फ उतनी है चार फुट तक भी गलेट भलाई खाली हो या फसल बोलियो, बस इतना ही काम है, बाकी सारा क्या है सरकार का है। तो नगरपालिका संबंधित स्वामी यानी जहां से निकल रही है और या फिर कोई किराएदार है तो करने पे लिखित नोटिस दे सका कि मैं अटकर नालों काटांगा, अब तू देख ली भाई। अगर ऐसा करने वाला कोई व्यक्ति या स्वामी को नुकसान हुआ है कि यार देखो यार अटकर ले गया मेरे कितना नुकसान है, अरे भरपाई देंगे यार, ये रोए क्या है, दे दिया चुप। तो अगर ऐसा हुआ है तो भरपाई कौन देगा? नगरपालिका। यानी दो सौ में नालियां और दो सौ एक में नालियां बनाना किंगो काम है? नगरपालिका को काम है। आ जाओ धारा दो सौ तीन के अंदर, ठीक है, धारा सॉरी दो सौ दो, कलर सही है क्या टाबरो? थारो सौ क्यों सही सही है। देखो इसमें लिखा है भवन की प्रभावी जल निकासी, भवन की प्रभावी जल निकासी। सर नालियां पर ही तो फोकस क्या करे जल निकासी। देखो कोई भी शहर में नहीं बट है अगर गंदगी कर कोई चीज की दिखाई तो हमेशा पानी की दिखाई टाबरो, सब ज्यादा ध्यान भी पर जागो गंदगी। जिया कोई अच्छी भली रोड है बट पानी बेड़ो हो गयो तो बाहर रोड क्या ही जोगी कौन रही, क्योंकि नाली गंदगी को मतलब नालियां हुई है, इनको मतलब नालियां पर ध्यान देना जरूरी है। अगर अच्छी नालियां है तो अच्छा विकास होगा। कोई भवन बण्यो है या दोबारा बन रही है तो पहली बता दी कि इजाजत लेनी पड़ेगी, लेकिन उससे जरूरी है कि भवन में आपकी जल निकासी अच्छी होनी चाहिए। नाली नाली बनानी, फिर पर्सनली कोई घरारो बनाना है तो वो घरारो बनाना काम है नाली, यानी जल निकासी बढ़िया तरीकों होनी चाहिए। भवन में जल पाइपलाइन, नाइल, मल नाल, मल नाल आदि सभी व्यवस्था होनी चाहिए। पानी निकलना हो घरे पानी निकलने की नाली सही तरीकों होनी चाहिए। टॉयलेट या कोनी की पानी आ रहा में टॉयलेट की ठोक दोगा भी अलग नाली होनी चाहिए। छोटे शहरों में नहीं, बड़े शहरों में टॉयलेट के लिए भी अलग से नाली बनी हुई होती है बड़े बड़े शहरों के अंदर, तो बिंग व्यवस्था होगा या नहीं। अब मान लो कि कोई जी मैं तारानगर मार नई कॉलोनी कटी बट नालियां बनेड़ी कोनी, तो वह कहेगा भाई जी मैं पानी, बोल पानी एक काम करो थारा आसपास पचास फुट तक थे दूर कोई गठी पानी ने छोड़ सको, वो एक नियम बनाए पचास फुट तक छोड़ सकते हो कि पानी, वहां भी कुछ हो गया तो फिर नगर पालिका व्यवस्था करेगी, किसी ना किसी प्रकार की नाली की व्यवस्था करेगी। अगर कोई व्यक्ति उल्लंघन कर रहे है तो न्यूनतम जो है दो हजार और अधिकतम पांच हजार रुपये का जुर्माना और पांच हजार का जुर्माना। यानी आ जाओ दो सौ दो में भवन से जल निकासी कि तो ये दो सौ में नाली, फिर नाली बनानी नगरपालिका का काम है, फिर थारा घर की बनानी थारो काम है। घर में भी निकासी के लिए, जल निकासी के लिए अलग अलग लाइना होनी चाहिए। आ जाओ दो सौ तीन, धारा दो सौ तीन, पांच पांच सागा होता है बिन्ने भी समझाती हूं। कोई भी भवन है या कोई भी भूमि है या फिर भी भूमि को कोई स्वामी है, स्वामी तो वही को थे होगा, अधिभोगी का मतलब उसे यूज करने वाला, किराएदार, नगरपालिका नालियों उत्सारण करने का अधिकार, यानी जो नाली बनाई गई है, ठीक है, नगरपालिका क्षेत्र के अंदर कोई भी भवन या भूमि को स्वामी अधिभोगी जो भी है उसको उपयोग कर रहा है, मल नाली में गिराने का हकदार है, ओ जो घरारो जो है नहीं ओ ई पानी हाई करो भीम को। वैसे तो नगरपालिका से लिखित अनुमति भी लेनी पड़ती है, लेकिन ज्यादातर ई चाले, ठीक है, राम भरोसे ही चाले। यानी ई नाली में थारे घर को क्या होगो पानी आओ, उपयोग कर सकते हो। आई बात लिखेड़ी दो सौ तीन में, यानी नाली उपयोग दो सौ नाली, दो सौ एक में नाली बनाना काम क्यों है, कोई भवन को है तो बिंगी नाली से ही बनानी है, भी नहीं बनानी है बा है। दो सौ तीन में नाली को क्या करना है, उपयोग करना है। आलियो आ जाओ दो सौ चार की तो जे एक फिर के कहे दो सौ कितना में चार में, धारा दो सौ चार के कहता बरो दो सौ चार के अंदर। एक तो वह मल नाली यानी टॉयलेट से जो नाली निकलती है वो हमारे यहां तो हम टॉयलेटों की घर पे ही बना लेते हैं और वहीं पे होता है, लेकिन बड़े शहरों की बातें अलग है, ठीक है, बड़े लोगों की बड़ी बातें हैं, ऊंचे लोगों की ऊंची पसंद है, ठीक है। मल नाली या फिर वर्षा की नालियां दोनों अलग अलग होनी चाहिए, यानी एक तो पानी जिया सीधी नालियां बा आ को नहीं के भी सीधी नाली में घर के टॉयलेट आरी लगा दूंगा, लोगों ने समझ को नहीं आएगा पानी बदू आ रही है कोई और चीज आ रही है। तो दो सौ चार में एक चार में दो दो कर दो, अलग अलग कर दो। नगरपालिका अपेक्षा रखेगी, उम्मीद रखेगी नगरपालिका क्षेत्र में मल नाली। अब एक बात बताओ, थे गठी शहर में रह थारे घर गो थारे घर गा के नाली जाए थे बिंगमा सिर वर्षा रो जल जो नॉर्मल यूज करो वो ही गिरो, आपने टॉयलेट और भी नाली में फंसा दियो, फिर तो पूरा शहर ही बांस पड़ियो रहेगा, क्योंकि वो जो होते हैं मल नालियां जो होती है टॉयलेट वाली, वो बंद जो होती है पाइपलाइन होती है, वो बदू ने ये सीधी खुली होती है अपने शहरों के अंदर। तो दो सौ चार में ये लिखा गया है कि मल नाली और वर्षा की नालियां अलग अलग होगी।
अलग अलग। आ जाओ 204, मल व वर्षा नाली अलग अलग। देखो टाबर, नाली नाली बनाना है वो काम, जल को नाली आरो नाली को सब उपयोग करेगा, और नाली न्यारी न्यारी रखनी है, टॉयलेट आरी अलग रखनी है, पानी आरी अलग रखनी है। कितना 204। चलो 204 तक हम उधर देख लेते हैं एक बार। आ जाओ 200 अध्याय, स्क्रीनशॉट ले लो पहले इसका, बढ़िया तरीके से ले लो आराम से, टाइम ही टाइम है अपने पास। देखो अध्याय 12 धारा 200 से दो सौ सत्तानवे है बच्चों, नगरपालिका की शक्तियां व अपराध। आइए धारा 200, नालियों आदि पर नगरपालिका का नियंत्रण। यानी क्या बात लिखी गई है इसके अंदर बच्चों कि नगरपालिका क्षेत्र के अंदर समस्त नालियां, मल नालियां, शौचालय, फ्लश शौचालय, नलकूप, घरों की नालियां आदि सभी नगरपालिका सर्वेक्षण के नियंत्रण के अधीन होगी। यानी सारे किसके कब्जा होगा, नगरपालिका का। ले लो बच्चों इसका स्क्रीनशॉट ले लो, सर ले लिया। 201 में नालियों आदि बनाने की शक्तियां किसकी शक्तियां हैं कि नगर पालिका जल निकास स्कीम को क्रियान्वित करने के लिए किसी भी सार्वजनिक मार्ग, गोदाम, तहखाना, किसी भी भूमि से होकर या उसके नीचे से होकर नाली, मल नाली, नालिका, सुरंग, पाइपलाइन, जल आदि ले जा सकते हैं। बात मैंने समझा दी। नगरपालिका संबंधित स्वामी आदि को भी ऐसा करने के लिए लिखित रूप से नोटिस देगी कि मैं थार घर के नीचे का नालों का डार है। यदि ऐसा करने से किसी व्यक्ति या स्वामी को नुकसान होता है तो उसकी भरपाई होगी। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो, 202 ले लो। 202 में भवन से प्रभावी जल निकासी, यानी सही तरीके से जल निकासा। क्या कहा गया कि किसी भवन का निर्माण करने या पुनः निर्माण करने, दोबारा बनाने अनुमति लिखित रूप से नगरपालिका से लेनी होगी और भवन से जल निकास को प्रभावी व्यवस्था होनी चाहिए। भवन से जल पाइप पाइप नाली, मल नाली, वहन नाली आदि सभी की व्यवस्था होनी चाहिए। भवन से नगरपालिका द्वारा बनाई गई मुख्य नाली की दूरी 500 फीट से अधिक न हो। फिर क्या कहे, यदि कोई व्यक्ति इसका उल्लंघन करता है <clears throat> तो 2000 से 5000 जुर्माना है। ठीक है, आ जाओ 203, स्क्रीनशॉट ले लो, एस एस। ठीक है, भवनों या भूमियों के स्वामियों और अधिभोगी, अधिभोगी का मतलब किराएदार का नगरपालिका की नालियों के उत्सारण करने का अधिकार। बता दिया कि नगरपालिका क्षेत्र के अंदर किसी भी भवन या भूमि के स्वामी या अधिभोगी अपनी नाली नगरपालिका की मल नालियों में गिराने का हकदार होगा। शाबाश, लेकिन उसे पहले नगरपालिका लिखित अनुमति लेनी पड़ेगी। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो। 204, मल नाली और वर्षा नाली दोनों अलग अलग होनी चाहिए। आ जाओ वापस धारा 205। ठीक है, कितना अच्छा बता रहा हूं मैं, बड़ाई किया करो हमारी। चलो ठीक है भैया, स्टूडेंट बेचारा बड़ाई कर ले, की बात है, हैं? आपकी तरफ हूं भी करे ही है, करनी चाहिए, क्या बात है, क्यों बुराई क्यों करो तो। चलो मिलता क्या है, सिर्फ बुराई इसलिए की जाती है कि हम उससे ऊपर बनना चाहते हैं। बुराई करके ये संतुष्टि मिलती है कि हम बड़े हैं वो छोटा है, और इसके अलावा बुराई करने का कभी कोई और रीजन नहीं होता है किसी का भी, क्योंकि फिर व्यक्ति बुराई करके अपने को बड़ा मानने लगता है, उसे छोटा मानने लगता है। धारा 205, ठीक है सर, क्या इसमें मान लो कि वो कोई घर है, ठीक है, नाली अटकर जा रही है और अणघरारा आपकी अट तक नाली बना रखी है, आप बनवा ली नगर पालिका इजाजत ली, एक गरियो अट्ठा आ गयो, अब ई गरिया के समस्या आ गई कि नाली गट कर ले जाऊं, घर को पानी गट कर काटू, तो फिर 205 में एक बात कही गई है कि अन्य व्यक्ति की भूमि से, यानी दूसरे की जमीन आ गई या नाली में से इन नाली में और नाली ले जाने को अधिकार नगरपालिका द्वारा कैसे वह किन शर्तों पर मिलेगा। यानी ये इसके बाप इंगी जमीन है भैया, वो इजाजत दे तो दे, नहीं दे तो ना भी दे, लेकिन वो बेचारो पानी गट निकाले, तो फिर इसके कुछ रूल है। ये नगरपालिका के पास जाके कहेगा कि भाई जी पानी घट काटो, पानी नहीं निकल रहे, हाँ, जब तक वो प्लॉट आ इजाजत नहीं देगो तब तक मेरे तो ना पानी को निकले, घरे पानी डूबन लाग रहे, के करा, नाक नाक तक आ रहे, नाक डूबो ही मरना पड़ेगा। तो फिर थारली नाली इन को के आ नाली मेली नाली जोड़े के। अब नगर पालिका निर्धारण करेगी कुछ शर्ता, कहीं रख रखाव देखभाल तू करेगा, बोल बिल्कुल करूं, किराया भी ले सकता है। ये जो भूमि का स्वामी नाली निकलना किराया भी ले सकता है, भैया किराया लूंगा मैं तो किराया ले सकता है। नाली जो बनेगी वो बीच सूर्यास्त से सूर्योदय से सूर्यास्त के बीच में बनेगी। सर ये मना कर दे तो मना करने के पीछे भी रीजन होना चाहिए, इसका ठोस अगर कोई रीजन है तो वरना नहीं कर सकता है। जी के बानो मार्स के बानो ही मार्स के यार नाली छोटी है, यहाँ नाली और आज की पानी हो जाएगा गदबद, कचरो जाओ कोनी। नगर पालिका कहेगी कोई बात नहीं बेटा, बड़ो करे, मैं बनवाऊंगा, मैं करांग की व्यवस्था, फिर कर सकता है। यानी कोई ठोस कारण बताना पड़ेगा, वरना तो फिर देना पड़ेगा भैया, क्योंकि नियम इस नियम, ये बेचारा इसका पानी कहां जाएगा। तो यही बात कही गई है 205 के अंदर, यानी दूसरे की नाली उपयोग।
सर नालियां भी फंस रहे होगे, नाली नाली कौन बनवाओगो? घरें भवनाओं नाली निकालने की व्यवस्था होनी चाहिए, नाली को उपयोग करो आराम, मल नाली अलग अलग होनी चाहिए, दूसरे की नाली क्या उपयोग करनी है। धारा 205 कहां तक पहुंच गए सर? 205 तक। चलो 206। सर समझ में तो ठीक ठीक आ रही है, बस 14 तारीख तक और रह जाता हूं और ही अच्छी बात है। धारा 206 कार्य किस प्रकार किया जाता है? सहक्रम। क्या नगरपालिका बनाने का काम इस प्रकार होना चाहिए कि कम से कम नुकसान हो, जैसे पड़ोसी का बना रहे हो या फिर बीच में कुछ ले रहे हो, नुकसान कम हो, जितनी जल्दी हो सके उतनी नाली निकालो। यही बात कही गई है इसे। किसी व्यक्ति को उक्त कार्य या नाली बना कार्य समय का नुकसान पहुंचाए तो उसकी भरपाई भी करनी पड़ेगी, बस यही बात कही गई है 206। यानी ये नाली बनाने का कार्य कार्य समझ गया कि टाबरो? बताओ भी, समझ गया कि? आ जाओ धारा 207। धारा 207 नाड़िया ही नाड़िया है टाबरो, गपचप ना हो जी, गोड़ ना हो जी। हाँ, अब मान लो यहां भवन था, नाली यहां थी, बीच में एक प्लॉट और था, तो आपने इजाजत ले ली, इससे इसे इजाजत लेके इस घरवाले ने यहां से नाली निकाल ली और इस नाली में इसको मिला दिया। यहां तक तो ठीक है। अभी तो ये प्लॉट खाली था। अब भाई साहब के मन में आई कि मैं भी यहां घर बनाऊंगा, तो फिर क्या रूल है? यानी धारा 205 के तहत नाली जो बनाई गई थी तब भूमि में कोई निर्माण कार्य नहीं था, बिल्कुल कोई नहीं हो बीटे। लेकिन अब अगलो अठ मकान बनाना चाहे तो नगरपालिका इन्हें इजाजत देगी कौन देगी? भाई जी देना पड़ेगा, अगलो प्लॉट है, तो नगरपालिका उसे इजाजत देनी पड़ेगी। अब नगरपालिका जबकि नाली बनवाई, या तो इन बंद करो या हटाओ, या फिर नगरपालिका इन कोई रस्तो चेंज करिए, कोई दूसरो तरीको निकालेगी। आ बात है धारा 207, यानी जहां नाली बनी वहां घर बनाने से संबंधित नियम, घर बनाने या फिर कोई निर्माण कार्य का नियम, सीधी सी बात है, यानी भवन निर्माण का नियम। कितने में? धारा 200 बता दिया क्या नियम है। नियम वही है कि भैया अगलो रिक्वेस्ट होगी, अब वो नाली बना रही है तो नगरपालिका को काम है कि इन भवन बनाने इजाजत दो, नाली की नाके मरोड़ के ले आओ भाई। कितना में है? 207। नाली बनी वहां भवन निर्माण। ठीक है टाबरो, ठीक है। कहां तक पहुंच गए? 207। अब आ जाओ धारा 208।
अब आ जाओ नालियों बाहर निकलो, शौचालय की व्यवस्था करो। क्या लिखा गया है? शौचालय व्यवस्था। सर शौचालय की व्यवस्था मतलब टॉयलेट। अब मान लो कि कोई घर में टॉयलेट को नहीं है, तो आ कौन का इसको मार करे तो कौन नहीं बोला था ना, मतलब मैं दोबारा जाऊंगा लोटो ले लेंगे, यहाँ वह कौन टाबरो, यहाँ काम कौन चाले। नगर पालिका आपसे रिक्वेस्ट करेगी, स्वामी को लिखित में नोटिस देगी कि बना लो सावड़, नहीं बारह लिखित नोटिस देगी। भवन में शौचालय है, नलकूप है, फ्लश शौचालय, जो भी नगर पालिका उचित समझे व्यवस्था करने की इच्छा करेगी, उपेक्षा अपेक्षा करेगी। जब कोई व्यक्ति मान लो कि जैसे मैं संस्था चला रहा हूं, वहां मेरे पास कर्मचारी ज्यादा है, यानी कितना, बीस से अधिक होनी चाहिए, तो फिर आ को नहीं कहे बीस कर्मचारी है आंगे जब टॉयलेट आ पैसा बा बारह जाके डोली के सारे करिया भाई पूरा मोहल्लो वहां से लाई जाओ। तो फिर अगर कोई व्यक्ति बीस से अधिक कर्मचारी श्रमिक या कारागार जो भी है, तो नगरपालिका संबंधित व्यक्ति ने कहेगा कि टॉयलेट की व्यवस्था कर ले और लिखित नोटिस देगी भी। और फिर कोई उल्लंघन कर रहे है तो बिन एक लेगे दो माह की तो जेल है और न्यूनतम दो हजार रुपये से अधिकतम पांच हजार तक को जुर्माना। समझ गया आगे व्यवस्था करनी पड़ेगी। कितना में है धारा दो सौ आठ। अब आ जाओ शौचालय व्यवस्था। क्या क्या बताया बच्चों? ए, दो सौ नाली, नाली कौन बनाओगो? अच्छा दो सौ नाली, नाली कौन बनाओगो? मकाना नाली, नाली को उपयोग, फिर दोनों नाली न्यारी न्यारी, जल की और मल की, दूसरे की नाली क्या उपयोग करनी है, कार्य नाली बनाने का किसका क्या के नाली बन रही है वहां भवन निर्माण हो गया तो वो कैसे, अब टॉयलेट की व्यवस्था दो सौ आठ। फिर आते हैं दो सौ नौ वापस, यानी दो सौ आठ में पास शौचालय बढ़ गया, दो सौ आठ नंबर शौचालय बढ़ गया, तो धारा दो सौ नौ, ठीक है, दो सौ नौ के शौचालय और मूत्रालय का निर्माण, शौचालय मूत्रालय निर्माण पहले तो बताया पर्सनली किसी व्यक्ति से निवेदन कर सकती है और टीम जहां बीस से अधिक श्रमिक काम करें, लोग काम करें वहां। नगरपालिका क्षेत्र में व्यवसायिक कॉम्प्लेक्स जो भी कोई विद्यालय है, कारखाना है, अस्पताल है, रेस्टोरेंट है, होटल है, विश्राम घर है, बाजार है, कुछ भी है, सामुदायिक केंद्र है, सिनेमा हॉल है, मनोरंजन केंद्र है, पार्क है, जो भी है, वहां पर सिनेमा हॉल, भवन, मनोरंजन केंद्र सभी शौचालय व मूत्रालय निर्माण का लिखित नोटिस नगर पालिका अधिकारी द्वारा जारी किया जाएगा। बनाना पड़ेगा भाई जी है। और महिला खातर अलग होना चाहिए, जैसे आपको पता है कि हर पेट्रोल पंप पे ये रूल है कि आपको ये चीज होनी चाहिए। पेट्रोल पंप का जो रूल है वो कोई नगर पालिका का नहीं बनाया, क्योंकि पेट्रोल पंप तो नगर पालिका से बाहर भी होते हैं। तो आप किसी भी पेट्रोल पंप पे रुकोगे तो ये रूल है कि उनको कुछ सुविधाएं फ्री देनी पड़ेगी, जैसे हवा वाली, कुछ पेट्रोल पंप पर आई लाई मशीनरी बेले रखे, लेकिन उनका नियम है कि हवा वहां पर फ्री मिलनी चाहिए आने वाले को। दूसरी वासी देखो टॉयलेट है, अब टॉयलेट में कई के कंजूस हुए थे, देखा कहीं जहां जावा नहीं कहीं पेट्रोल पंप पर, तो बट क्या बगा वो एक ही बैग और भी इल्ला का बटा महिला लिख देगा, इल्ला पुरुष लिख देगा, है वो एक ही। तो नियम है ये कि पेट्रोल पंप पे टॉयलेट होना ही चाहिए। तो महिलाओं के लिए अब ये नहीं है कि तेल गलाओ तो यूज करो, थे सीधो यूज कर सको, क्योंकि ये सार्वजनिक है कि आपके पास ये चीज होनी चाहिए फ्री में लोगों को। तो महिलाओं के लिए अलग से शौचालय मूत्रालय का निर्माण किया जाएगा। मुख्य नगरपालिका अधिकारी बाध्यकारी होंगे, इसके लिए आदेश जारी करें। उल्लंघन करने पर वन के एक हजार रुपये का जुर्माना है और बिंगो आदेश को करे तो दो हजार रुपये। कितना? धारा दो सौ नौ। आ जाओ स्क्रीनशॉट लो दो सौ पांच को, दो बार स्क्रीनशॉट लेना पड़ेगा दो सौ पांच को। अन्य व्यक्ति की भूमि से या उसकी नाली में से नाली ले जाने का अधिकार नगरपालिका द्वारा कैसे और किन शर्तों पर कहा जाएगा? दो सौ पांच। यदि किसी भवन या भूमि का स्वामी या अधिभोगी नगरपालिका के समाधान पर रूप से यह साबित कर दे कि वह किसी अन्य व्यक्ति या उसके उपयोग में आने वाली भूमि में नाली बनाए बिना अपनी नाली को नगरपालिका मुख्य नाली से नहीं जोड़ सकता, नगरपालिका नाली के रख रखाव, अब स्क्रीनशॉट ले लो, शर्तों का निर्धारण करेगा। भूमि का स्वामी नाली निकालने वाले व्यक्ति से किराया भी ले सकता है और नाली सूर्योदय सूर्यास्त के बीच में युक्तियुक्त लिखित नोटिस के आधार पर निकाली जाएगी। स्क्रीनशॉट लो दो सौ छह को। कार्य किस प्रकार किया जाना, कार्य किस प्रकार किया जाएगा, नाली का नुकसान कम से कम हो, नाली इस प्रकार बनाई जाएगी। कार्य जितनी जल्दी हो सके कंप्लीट करो, किसी व्यक्ति को उक्त कार्य करते समय नुकसान पहुंचा तो उसकी भरपाई की जाएगी। स्क्रीनशॉट लो दो सौ सात। जिस भूमि पर से नाली ले जाई जाए उस पर बाद में भवन निर्माण से संबंध उसके स्वामी के अधिकार क्या क्या है। धारा दो सौ पांच के अधीन कोई नाली उस समय बनाई गई थी जब भूमि पर कोई निर्माण कार्य नहीं किया गया था, बता दिया, लेकिन अब स्वामी भवन निर्माण करना चाहता है तो नगरपालिका से मंजूरी लेगा तथा नगरपालिका पहले से बनाई गई नाली को बंद करने, हटाने, उसकी दिशा बदलने लिखित नोटिस देगी। आ जाओ धारा दो सौ आठ लो। दो सौ आठ का मतलब हम दो सौ आठ नंबर टॉयलेट में प्रवेश कर चुके हैं, टॉयलेट की व्यवस्था है यहां। नगरपालिका भवन या भूमि के स्वामी को लिखित नोटिस देकर भवन के शौचालय, नलकूप, फ्लश आदि को समझे व्यवस्था करेगी। बीस से अधिक है तो उनके लिए व्यवस्था करनी पड़ेगी। ठीक है, दो सौ आठ इसका उल्लंघन करता है तो दो एक से दो माह की जेल और दो हजार से पांच हजार रुपये का जुर्माना। ठीक है, धारा दो सौ नौ स्क्रीनशॉट लो।
शौचालय और मूत्रालय का निर्माण नगरपालिका क्षेत्र में व्यवसायिक कॉम्प्लेक्स, विद्यालय, कारखाना, अस्पताल, रेस्टोरेंट, होटल, विश्रामगृह, बाजार, सामुदायिक केंद्र, सिनेमा हॉल, मनोरंजन आदि यह अधिकार है और अलग अलग शौचालय मूत्रालय निर्माण किया जाएगा। मुख्य नगरपालिका अधिकारी बाध्यकारी होंगे, उसके लिए एक हजार रुपए का जुर्माना। ठीक है, आ जाओ दो सौ दस। दो सौ दस तो हमने पढ़ा ही नहीं, शायद पढ़ना है। ठीक है, क्या चल रहा था, हम पहुंच गए थे दो सौ आठ। दो सौ आठ नंबर शौचालय में हम प्रवेश कर चुके थे। दो सौ आठ मतलब शौचालय, और दो सौ नौ में भी शौचालय, जबकि दो सौ एक से लेके दो सौ सात तक सिर्फ नाली में फंसे डापा, और अब टॉयलेट में फंस गया आपा। कितना? दो सौ आठ में। अब दो सौ शौचालय शौचालय जिक्र है, दो सौ आठ में क्या कहा है? शौचालय निर्माण, और इसमें भी क्या है? शौचालय निर्माण या मूत्रालय निर्माण। ठीक है, आ जाओ धारा दो सौ दस के कह धारा दो सौ दस के अंदर। ठीक है, देखो टाबरो काई कर किन्ने गयो बेटी का बाप, डटियो टाबरो उठी रही हो, उठना चाहिए। और लो, शौचालय में परिवर्तन करना या उनकी मरम्मत करने या उनको ठीक दशा के अंदर रखने का खर्चा, के बात कहवे है? आ कहवे के दो सौ आठ नंबर शौचालय, दो सौ नौ भी शौचालय, दो सौ दस में भी शौचालय नहीं सही करना है। नगरपालिका क्षेत्र के अंदर बनाई गई ऐसी मल नालियां जो भी है, नालियां है, शौचालय है, गृह नालियां है, नलकूप है, जो भी है, नगरपालिका खर्चे से नहीं बनी है, यानी जो पर्सनली बनाई गई है, किसी भूमि या भवन को या फिर कोई स्वामी बनाई है, मान लीजिए दोस्तों, नगरपालिका संबंधित आ को नहीं कि टॉयलेट जो है वो नगरपालिका साफ करके जाई थार लो ना, थे ही करोगे, थे नहीं कर रहे और मोलो बदबू मारे तो नगरपालिका आपको नोटिस दे देगी। मल नाली, शौचालय या मरम्मत करने उसे ठीक दशा में रखने की उपेक्षा आपसे करेगी, आपसे नगरपालिका उम्मीद करेगी। धारा दो सौ दस यानी शौचालय सफाई लिख दी यार, शौचालय सफाई, शौचालय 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 को रख रखा कितना दो सौ दस, यानी दो सौ एक से दो सौ सात तक नाली, नाली के बाद में टॉयलेट। ठीक है, अब आ जाओ दो सौ ग्यारह, धारा दो सौ ग्यारह के कहता ब्रो, प्राइवेट नालियां अगर कोई है, प्राइवेट भी तो है, उन्हें बंद करने का अधिकार। क्या कहें, नगरपालिका क्षेत्र के अंदर अगर कोई निजी नाली है या मल नाली है या नल मलकूप है तो बंद करने की शक्ति नगरपालिका के पास है। कितने? दो सौ ग्यारह। यानी दो सौ ग्यारह में क्या है, प्राइवेट नालियों को बंद करना पर्सनली।
नाली बंद करना। सर नाली क्यों बंद करें? नाली कई बार यहां बंद करे टावरों जी हाँ, वो कोई करे, ठीक है, इन घर का आगे तो नाली है कोनी, एर इंग सामने नाली जा रही है तो ओ बटो के करो फोड़ के और इन नाली मिला दो तो तेरे बाप और आज को नहीं अड़े बीच में आ, सड़क फोड़न लाग रहे करांगा अटकर नाली कड्डे ही देखांगा तो नगर पालिका इजाजत लेनी पड़ेगी, यहाँ थोड़ी है। तो धारा 211 के अंदर ये बातें हैं। आ जाओ धारा 212, समझ में आ रही है सर को नहीं आ रही हो, कोई बात नहीं, चौदह मई नहीं देख ली, नहीं आ रही तो भैया रटनो पड़ा, कोई इलाज को नहीं। अनलीगल रीति से कोई चीज बनी है या पुनर्निर्मित करने को मल नालियों के संबंध में शक्ति, यानी अनलीगल। नगरपालिका सीमा के बीच में अगर नगरपालिका की अनुमति के बिना अगर कोई शौचालय, मल नाली, फ्लश शौचालय निर्माण करना कानून के विरुद्ध है, वही बात पिछली है, ऐसा करना कानून के विरुद्ध है। यदि कोई व्यक्ति ऐसा करता है तो उसे एक हजार रुपये से दो हजार रुपये तक का जुर्माना है, यानी अनलीगल कार्य क्या कहो, यानी अनलीगल निर्माण। क्या को निर्माण? नाली वगैरह, अपन नाली वगैरह में फंसे आप। शौचालय, शौचालय, शौचालय की सफाई, प्राइवेट नाली बंद और अनलीगल निर्माण है पर जुर्मानों वगैरह है, मल नाली फ्लश आदि बनाने कानून के विरुद्ध है। अब आ जाओ धारा 213, धारा 213 के कह भक्तों 213 नगरपालिका की नालियों का अतिक्रमण। सर हम जा को कोई व्यक्ति नगरपालिका की लिखित अनुमति बिना नाली या मल नाली पर कब्जो कर ले, धीरे सी आप घर को आगे बढ़ा के भी नाली के ऊपर आ जा, तो बिंग विरुद्ध एक हजार रुपये को जुर्माना है वन के, ठीक है। और अगर कोई व्यक्ति बिना लिखित नाली, मल नाली, गटर के ऊपर भवन निर्माण या पुनर्निर्माण करता है तो नगरपालिका उसे गिराने का नोटिस भी जारी कर देगी, यानी नालियों का अतिक्रमण। कितना? धारा 213, नालियों का अतिक्रमण। समझ गया बात नहीं? अब आज नाली पाछी नाली आ गई है, धारा 214 फिर नाली आ गई है, यानी नालियों का निरीक्षण।
अच्छा निरीक्षण करिए को नहीं अभी तक नालियां में फंस रहे हैं तो ही मां कह कि नाली का निरीक्षण मुख्य नगरपालिका अधिकारी या उसके द्वारा जो भी व्यक्ति है प्राधिकृत व्यक्ति द्वारा किया जाएगा। बिल्कुल वही करेगा, ये कोई काम है और के चेयरमैन थोड़ी फिर तो फिर निरीक्षण जो है वो दिन में ही होगा, सूर्योदय से सूर्यास्त के बीच। यदि कोई नाली, मल नाली जो भी है, शौचालय आदि किसी प्रकार का गड़बड़ या भ्रष्टाचार किया जाता है तो स्वामी से 10% अतिरिक्त वसूला जाओ। रहो के करिए तू, यानी निरीक्षण 10% अतिरिक्त वसूली जाओ। धारा 214। सर क्या बात है, मजा आ गया। अब क्या कहे धारा 215 के कहवे है, देखो 215 कुछ कार्य है जो स्वामी से करवानी, यानी जो मालिक है उससे कराने के बजाय स्वयं करने की शक्ति है नगरपालिका के पास। यानी कुछ काम स्वयं यानी मालिक से न करवा के, क्या कहे नगरपालिका अगर सही समझे तो कई काम खुद भी कर सके और ई प्रकार का खुद कार्य करेंगे वह जो भी खर्चा कुल खर्चे का 10% की दर से स्वामी से लिया जाएगा, जो भी खर्चा 10% दर, ठीक है, करेगी बा खुद वो काम। या प्राइवेट कोई भवन है, बिंगो जल निकासी करनी है, पाइपलाइन फिनिशिंग अन्य कोई काम है तो वो आम आदमी कौन कर सके, नगरपालिका ही करेंगे। नगरपालिका की संपत्ति ही समझी जाती है और उन्हें स्वामियों को हस्तांतरित न की जाए। समझ गया बात है। ये है 215। आ जाओ 210 स्क्रीनशॉट लो, 210 बता दियो शायद, ठीक है। 211 स्क्रीनशॉट लो। विद्यमान प्राइवेट नालियों को बंद करने की शक्ति तो बंद कर सकती है नगरपालिका, सीधी सी बात है। 211 स्क्रीनशॉट लो। 212 ले लो। अप्राधिकृत रीति से निर्मित, पुनर्निर्मित या जारी रखने वाली मल नालियों के संबंध में शक्ति क्या कहता है कि नगरपालिका सीमा क्षेत्र के अंदर यदि नगरपालिका की अनुमति के बिना शौचालय, मल नाली, फ्लश शौचालय का निर्माण करना कानून के विरुद्ध है। यदि ऐसा कोई व्यक्ति करता है तो न्यूनतम 1000 से लेके 2000 रुपये तक का जुर्माना है। स्क्रीनशॉट लो। 213 नगरपालिका की नालियों का अतिक्रमण, अतिक्रमण समझ गया। यदि कोई व्यक्ति नगरपालिका की लिखित अनुमति के बिना किसी नाली या मल नाली या अतिक्रमण करता है तो उसके विरुद्ध 1000 रुपए का जुर्माना लगाया जा सकता है। यदि कोई व्यक्ति नगरपालिका की लिखित अनुमति के बिना किसी नाली, मल नाली, गटर के ऊपर भवन का निर्माण या पुनर्निर्माण करता है तो नगरपालिका उस भवन को गिराने का भी नोटिस दे सकती है। स्क्रीनशॉट 214 ले लो बच्चों, ले लो, ठीक है, याद रखोगे। नालियों आदि का निरीक्षण, नालियों का निरीक्षण मुख्य नगरपालिका अधिकारी या उसके द्वारा प्राधिकृत किए गए व्यक्ति द्वारा किया जाएगा। निरीक्षण सूर्योदय से सूर्यास्त के बीच होगा। यदि नाली, मल नाली, शौचालय बनाने में किसी भी प्रकार की गड़बड़, भ्रष्टाचार किया जाए, स्वामी से 10% अतिरिक्त वसूला जाता है। 215 कुछ कार्य स्वामी से कराने की बजाय स्वयं करने की नगरपालिका की शक्ति, यानी नगरपालिका यदि उचित समझे तो कुछ कार्य वह स्वयं कर सकती है, ठीक है। इस प्रकार किए गए कार्य को कुल खर्चे का 10% की दर से स्वामी से लिया जाएगा। प्राइवेट भवनों या भूमियों के जल निकासी के लिए नगरपालिका जो पाइप फ्लिशिंग या अन्य उपकरण लगाए गए हैं तो सब नगरपालिका की संपत्ति समझी जाए और उन्हें स्वामियों को हस्तांतरित किया जाए। ठीक है, ठीक है। आ जाओ 216, 20 तो करावा फिर यार, 5 और है, डटो टाप मैं हिम्मत कर ली थे कर लियो। धारा 216, थारी रुचि देख के ही मेरी रुचि बन गई कि करवाना चाहिए मुझे। बाकी आपको पता है नई चीज है, मुझे कोई जरूरत नहीं, मैं तो मेरा भाई क्या लेके लागे और यार, लेकिन इसमें लगा कि यार ये जरूरी है, इसीलिए करवा। बहुत सारे अध्यापकों ने करवाया भी है, तो मुझे लगा कि मुझे भी करवा देना चाहिए, थोड़ी सी मेहनत करनी है एक्स्ट्रा कर लेते हैं, क्योंकि कुछ नया सीखने को हमें भी मिल जाएगा इस बहाने से, ठीक है। जल प्रणाली आदि ले जाने की शक्ति 216 ले जाने की शक्ति है। कहीं कहना है बच्चों इनमें राज्य सरकार का जल प्रदाय विभाग या ऐसी नगरपालिका जिसे जल प्रदाय करने की शक्ति प्राप्त है, वह नगरपालिका क्षेत्र के भीतर या बाहर जल प्रणाली पाइप या प्रणालिका या फिर नवीनीकरण करने, मरम्मत करने आदि के लिए उत्तरदायी शक्ति होगी। यानी अगर कोई जरूरी थोड़ी कोई पाइपलाइन जारी नगरपालिका कह दे ओए खुल्डो गाड़ लिया ये ना ना, ये ले जाने की शक्ति होती है जो राज्य सरकार ऐसा अगर कोई कार्य करती है तो 270 16 के अंदर। आ जाओ 217, धारा 217 के कह व्यवसायिक या बहिस्राव से संबंधित विशिष्ट उपबंध, यानी व्यवसायिक या बहिस्राव संबंधित विशिष्ट उपबंध कहीं कहेंगे। किसी भी व्यवसायिक परिसर का अगर कोई अधिभोगी है, किराएदार, नगरपालिका के अनुमोदन से, नगरपालिका से इजाजत लेके या अधिनियम द्वारा बनाए गए कानून के अनुसार, जो भी कानून है, नगरपालिका की नाली में ऐसे परिसरों से होने वाले कोई व्यवसायिक बहिस्राव का निस्तारण करेगा। सर समझे नहीं, मान लो कोई फैक्ट्री है, वो अपना गंदा नल डाल रही है तो नगरपालिका से इजाजत लेके वो डाल सकती है, कभी थाली नाली में डालना तो कोई बात नहीं। 217 क्योंकि नालियां तो काम ही है, है? अब आई बात 218 में क्या बहिस्राव से संबंधित विशेष नियम, ये भी 218 में यही बात है। मुख्य नगरपालिका जो अधिकार है लिखित नोटिस में ऐसे व्यवसायिक जो भी कोई बिजनेस परिसर कोई चल रहा है, स्वामी अधिभोगी से अपेक्षा करेगी, उससे इच्छा रखेगी कि बहिस्राव निस्तारण ऐसी रीति यानी सही तरीके से समय पर ऐसी नालियों से होकर और जो शर्तें हैं उसके अधीन हो, यानी तू कर रहे हो वैसे ही तरीका होना चाहिए, जैसे लोग कर रहे हैं वैसे ही होना चाहिए। आ नहीं कि तेरी फैक्ट्री को पानी आगे जाम लाग जा और लाग जा, क्योंकि फैक्ट्री में ऐसे गंदा नल होता है या बदबूदार होता है, तो वो चीजें नहीं होनी चाहिए, सही सेट होना चाहिए। 218 फिर है 219, ये पानी से संबंधित है व्यवसाय। जल प्रणाली जो भी है, नगरपालिका की नालियां जो की बनेड़ी है, बिना अनुमति के भवन, RAILWAY, प्राइवेट मार्ग जो भी है पर निर्माण या सह निर्माण नहीं किया जाएगा। यानी क्या करें, मुख्य नगरपालिका की अनुमति के बिना ऐसा कोई निर्माण, यानी मान लो कि अटकर पाइपलाइन गई है और बट थारी जमीन है थे को मैं तो अठे मकान बनाऊंगा, तो थाने नगर पालिका से इजाजत लेनी पड़ेगी, धारा 219। यही बात है। लास्ट 220, 220 कुछ मामलों में रेल प्रशासन को सूचना, जैसे मुख्य नगरपालिका अधिकारी जो है किसी भी RAILWAY लाइन के आर पार अगर कोई नाली पाइपलाइन जल निकास करना चाहता है तो वह रेल प्रशासन को सूचित करेगा कि थारे नीचे अगर मैं पाइपलाइन है, क्यों क्योंकि नीचे अगर खाडो हो रेल को वजन और अगर एक्सीडेंट हो गया तो, तो उसके हिसाब से कार्य होता है। कितने 220। चलो एकदम इजी है। लास्ट पांच देखो, स्क्रीनशॉट लो, 217 ले लो। व्यवसायिक बहिस्त्राव के संबंध में विशिष्ट उपबंध क्या क्या किसी भी व्यवसायिक परिसर का अधिभोगी नगरपालिका के अनुमोदन से या इस अधिनियम द्वारा बनाए गए कानून के अनुसार नगरपालिका की नाली में ऐसे परिसरों से होने वाली कोई व्यवसायिक बहिस्त्राव का निस्सारण करेगा। ठीक है। 218 व्यवसायिक बहिस्राव से जल निकास से संबंधित विशेष उपबंध। मुख्य नगरपालिका अधिकारी लिखी नोटिस द्वारा ऐसे व्यवसायिक परिसर के स्वामी या अधिभोगी से अपेक्षा कर सकेगी कि व्यवसायिक बहिस्राव या निसारण ऐसी रीति से, ऐसे समय पर या ऐसी नालियों से होकर या ऐसी शर्तों के अधीन हो जो नोटिस में वर्णित किया गया हो। ठीक है। 219 जल प्रणाली या नगरपालिका की नालियों की बिना अनुमति के भवन, RAILWAY, प्राइवेट मार्ग परिसर या सहनिर्माण नहीं किया जाएगा। स्क्रीनशॉट ले लो, समझ गए? ऐसा नहीं हो सकता, नाली के ऊपर थे भवन, RAILWAY कुछ नहीं कर सकते। 220 कुछ मामलों में रेल प्रशासन को सूचित करना, स्क्रीनशॉट ले लो। मुख्य नगरपालिका अधिकारी किसी भी RAILWAY लाइन के आर पार कोई नाली, पाइपलाइन, जल निकासी चाहता है तो वह रेल प्रशासन को सूचित करेगा। ओके, थैंक यू। कैसा लगा बता देना मुझे। 20 तक हो गए, जल्दी कर देंगे कंप्लीट आगे। Thank you.